सुबह खबर आती है राजस्थान में पंद्रह फर्जी ट्रेनिंग एस आई पकड़े गए हैं। दोपहर तक ये आंकड़ा बढ़कर पचास हो जाता है और शाम होते होते राजस्थान में पेपर लीक पर सबसे बड़ी कार्रवाई हो जाती है। जी हां, राजस्थान स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप यानी एस ओ जी ने अब तक कुल पचास आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है और यह आंकड़ा अभी और बढ़ने वाला है। आलम तो यह है कि पैंतीस फर्जी एस आई फरार हो चुके हैं। आपको बताएं कि राजस्थान एस ओ जी ने पेपर लीक में सबसे बड़ी कार्रवाई करते हुए पंद्रह से बीस फर्जी सब इंस्पेक्टरों यानी दरोगा बनने जा रहे फर्जी लोगों को गिरफ्तार किया है। अगर आपको इस खबर से हैरानी हो रही है तो जरा ठहरिए, क्योंकि जिस परीक्षा में यह फर्जीवाड़ा हुआ है उसका टॉपर भी फर्जी है।
जिन्होंने मुझे जो शुभकामनाएं प्रेषित की उनको सबसे मैं धन्यवाद देना चाहूँगा।
आपको जब ये न्यूज़ मिली कि मैं राजस्थान में टॉप कर चुका हूँ सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में, तो आपने सबसे पहले ये अपनी जो खुशी है किसके साथ में शेयर की?
जी जी सबसे पहले मैंने मेरी खुशी भाई और पिताजी के साथ में शेयर की थी।
उस वक्त आप कहाँ थे?
मैं गाड़ी में था, आ रहा था घर पे, में गया हुआ था।
आपको ये सूचना कहाँ से मिली कि आप टॉप कर चुके हो? आपने खुद ने देखा या आपके किसी फ्रेंड ने बताया?
नहीं, मैंने खुद ने देखा था।
आ, आपकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो कहाँ से रही है?
मेरी प्रारंभिक शिक्षा आदर्श राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय मालवाड़ा से हुई थी,
सरकारी विद्यालय?
सरकारी विद्यालय।
सरकारी विद्यालय में पढ़कर आप थानेदार बन चुके हो, वो भी राजस्थान में टॉप किया है, क्या कहना चाहोगे?
जी जी सरकारी विद्यालय का जितना माहौल होता है उतना अन्य किसी विद्यालय का माहौल नहीं होता है। और सब लोगों से मैं यही कहना चाहूँगा कि सरकारी विद्यालय को महत्व दिया जाए, उसी के आधार पर आज मैं इस मंजिल पे हूँ।
ये आपकी मंजिल पहली है या इससे पहले भी आपने कोई गवर्नमेंट जॉब में आप सिलेक्ट हो चुके हैं?
नहीं, मैं इससे पहले जूनियर असिस्टेंट संस्कृत शिक्षा विभाग में कार्यरत हूँ और ये मेरी।
जब टॉप करने का दावा करने वाला नरेश बिश्नोई डींगे हाँक रहा था तब उसे पता भी नहीं होगा वो एक दिन जरूर पकड़ा जाएगा। बता दें कि नरेश बिश्नोई राजकीय प्राथमिक विद्यालय में क्लर्क था। इसी स्कूल का प्रिंसिपल सुरेश साहू भी पेपर लीक में गिरफ्तार हो चुका है। तो आप समझ सकते हैं नरेश बिश्नोई टॉपर कैसे बना।
एस I T और एस ओ जी के ए डी जी वी के सिंह के नेतृत्व में जिस तरह पेपर लीक प्रकरण और पेपर जो माफिया थे, नकलची थे, उनके विरुद्ध जिस तरह एस ओ जी की जो कार्रवाई चल रही थी, उसमें एक नई और बड़ी अपडेट सामने आई है कि एस ओ जी ने जो एस आई भर्ती परीक्षा का पेपर जो लीक प्रकरण हुआ था उसमें बड़ी कार्रवाई करते हुए ट्रेनिंग ले रहे करीब पंद्रह से बीस प्रशिक्षणशुदा जो अभ्यर्थी थे, जो सस्पेक्टर बने थे और ट्रेनिंग ले रहे थे, उनको हिरासत में लेकर उनसे पूछताछ की जा रही है। कहा जा रहा है कि जो टॉपर था naresh khilarey, उसको भी हिरासत में ले लिया और कहा जा रहा है कि उसकी भी गिरफ्तारी है वो एसओजी की तरफ से की जा रही है। एसओजी की तरफ से तीन मार्च को एक एफ आई आर दर्ज करवाई गई है जिसमें करीब चालीस लोगों के नाम हैं, जिसमें जो पेपर माफिया है सुरेश ढाका, जगदीश जानी और राजेश खंडेलवाल। राजेश खंडेलवाल जयपुर के एक स्कूल का प्रिंसिपल है और वो लगातार पिछले से सात सालों से अलग अलग प्रतियोगी परीक्षाओं का पेपर लीक करके और इस गैंग को देता था और ये गैंग फिर अलग अलग अपने नेटवर्क के जरिए पूरे राजस्थान के अंदर पेपर लोगों को पढ़वाती थी और आ, लोगों से नकल करवा के और फर्जी तरीके से नौकरी है वो देने का काम ये धड़े से चल रहा था। इसमें एसओजी ने कार्रवाई करते हुए राजेश खंडेलवाल, जगदीश बिश्नोई जो कि दाता का निवासी है और हाल ही में उसको एसओजी ने गिरफ्तार किया और आ, करीब कई सारे जो आ, पेपर लीक के मामले हैं उसके अंदर जगदीश जानी का नाम सामने कई बार आया था, दो तीन बार इस मामले में जेल भी जाकर आया, जमानत पर बाहर भी आया था, लेकिन इस बार चार पाँच दिन पहले ही एसओजी ने उसको गिरफ्तार किया था।
बता दें कि इस बार पेपर लीक में सबसे बड़ी कार्रवाई हुई है। छह महिलाएं और नौ पुरुषों सहित पंद्रह फर्जी एस आई गिरफ्तार हुए हैं और देश भर में एक बार फिर राजस्थान लोक सेवा आयोग की किरकिरी हो रही है। इधर फर्जीवाड़ा सामने आने के बाद एस आई भर्ती परीक्षा को रद्द करने की मांग हो रही है। उधर सी एम भजनलाल शर्मा अपनी पीठ थपथपा रहे हैं। कहते हैं मोदी की गारंटी का मतलब गारंटी पूरी होने की गारंटी है। नए भारत के नए राजस्थान में पेपर लीक पर लगाम कसी जा रही है और पेपर लीक पर रोकथाम हेतु गठित की गई एस I T को बड़ी सफलता मिली है। लेकिन अब सी एम साहब को भी कौन समझाए कि एस ओ जी की यही सफलता राजस्थान की एक बार फिर फजीहत करा रहा है और राजस्थान की परीक्षा प्रणाली पर एक बार फिर गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, rajasthan tak.